सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ टेक्टॉक्स की कृफिश एपिसोड में और लेखे आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्निउस तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप से एक छुटी से अपील करना चाहता हूँ मैंने उस्तों नोटिस किया पिछले कुछ दिनों से कि आप में से कुछ ऐसे यूजर से हैं जो आपस में दूसरे को अब्यूस करते हैं हम सभी पड़ेली के लोग हैं हम सभी समझदार हैं तो हम कमेंट्स को गंदा ना करें तो काफी अच्छा रहेगा आज दोस्तों आप सभी से मैं चाहता हूँ कि आप एक कमेंट करें जैहिंद लिखें, हेलो लिखें, हाई लिखें, जो आपके मुन की बात है आप अपना आज कमेंट करके बताई दीजिए पूरी दुनिया को बाकी करना क्या है वो आप जानते ही हैं दोस्तों यहां पर जो पहला अपडेट है वो निगल के आता है Android 8 Oreo के लिए और यहां पर दोस्तों अब अविलिबल है OTA के लिए दोस्तों फाइल्स जो की दोस्तों लोगों ने पहले साइन अप किया था Android बीटा प्रोग्राम में तो वो दोस्तों अब जो है वो अपने फोन को अपडेट कर सकते हैं अगर दोस्तों वो यूज़ करते हैं और यहां में दोस्तों चाइना में कुछ सेंटिस ने क्या किया है दोस्तों की पेड के पत्तों को काम लेने का प्लान बनाया है कि वो दोस्तों बाद में काम में लिया जा सकता है उसको पत्यों को सुखाने के बाद में यहां पर दोस्तों सूपर कैपासिटर्स में और बैटरीज में तो यह दोस्तों ट्री है फिनिक्स ट्री तो इसकी पत्तियां सूखेंगी बाद में दोस्तों काफी सारी हों पर प्रोसेस की जाएगी तो यह दोस्तों काफी एक highly porous material बन जाता है जिसके लतरी आगे चलके बैटरी वगरे में काम में लिया जा सकता है तो आपको याद है पहले एक चलता था myth पीपल के पत्ते से बैटरी चार्ज कर लो अभी देखो पत्ता जो है वो वाकई में रियल में बैटरी में काम में आने ही वाला है दोस्तों अगला अपडेट है वो ही कल गयाता है यहाँ पे ISRO की तरफ से और यहाँ पे दोस्तों ISRO जो है वो launch करने वाला है कल शाम को एक नई दोस्तों सेटलाइट जो की है IRNSS 1H तो यह दोस्तों जो है वो launch होने वाली है और जोस्तों launch किया जाएगा PSLV C-39 rocket के जरिए काफी दोस्तों यह heavy satellite है और यह बिसके लिए दोस्तों replacement होगा जो existing दोस्तों network है IRNSS का उसके लिए तो यह दोस्तों launch होने वाला है कल शाम को काफी अच्छी बात है उमीद करते हैं कि launch हो successful हो दोस्तों इस रो जो है वो ऐसी हमारा नाम और आगे रोशन करता रहे हमारे देश को आगे ऐसी बढ़ाता रहे दोस्तों अगला update है वो निकल के आता है यहाँ पे LG Q6 Plus को लेके यह दोस्तों फोन है वो आने वाला है बहुत ही जल जो दोस्तों यह होगा एक offline exclusive फोन फोटो दोस्तों लिकोगा यह सामने एक कोई poster की जहाँ पे दोस्तों मालूम चलता है कि यह Q6 का होने वाला एक तरीके से भाई जहाँ पे आपको बहुत ही कुछ minor दोस्तों मिलेंगे changes बाकी phone almost save was Q6 की तरह है देखते हैं किस price पे आता है और LG क्या कुछ तीर मार पाता है Q6 Plus के साथ में या नहीं दोस्तों अगला update है वो यहाँ पे निकल के आ रहा है भाईया हमारे Xiaomi के लिए और यहाँ दोस्तों Xiaomi जो है वो launch कर चुका है एक रजाई ओके दोस्तों जो रजाई है इसका ड्राम है इसको हम बोलेंगे चारपा, चरपा, शरपा दोस्तों कुछ भी बोल सकते हैं यह दोस्तों launch किया गया है और यह पैसे दोस्तों एक temperature controlled रजाई है तो आपने एक बार ओड लिया बाद जोस्तों आप उसका temperature रजाई हो कम कर सकते हैं आपको दोस्तों जाद हो तो पहले इस तरह की blankets काफी सारी आती थी market में तो यह आ गई है Xiaomi तो प्राइस है वो है करीब 499 युवान है दोस्तों बोले तो करीब करीब 5000 रुपे के आसपास जूते, चपल, मोजे, सब कुछ ही आ गया फिस तो बाकी का रहे गया है दोस्तों अगले अपडेट है वो निकल का आता है यहाँ पे Acer के एक बहुत ही कमाल के 307 डिग्री कैमरा को लेके जिसका दोस्तों नाम है OLA 360 यहाँ पे आपको मिलेगा एक स्क्रीन भी तो आप दोस्तों बिसिकली एक Android-powered camera दोस्तों यहाँ पे जो प्रसेसर है वो है Snapdragon 625 तो आप दोस्तों फोटोज वीडियोज जब क्लिक करते हैं तो आप उस तेम पे उनका live preview भी देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों वीडियोज को आप रिकॉर्ड कर पाएंगे 4K resolution तक और दोस्तों फोटोज हैं वो आप कर पाएंगे 6.9K resolution तक तो दोस्तों बहुत एक इंट्रस्टिंग कैमरा है याले कि दोस्तों प्राइस थोड़ी सी expensive है जो कि है करीब 4-29 डॉलर्स इसका दोस्तों यहाँ पे लॉंच किया एक 30-degree का dash cam जिसका नाम है Vision 360 तो यहाँ पे दोस्तों लगाते हैं अगर अपने आप कार में तो अपने आप कार में भी 4 तरफ कार के बाहर, कार के अंदर, उपर, नीचे, दाए, बाएं, सभी तरफ तरफ फुटेज है वो एक साथ record कर पाएंगे, दोस्तों अगला update है, वो निकल कहता है, यहाँ पे गूगल फ्लाइट सर्च को लेके, अब दोस्तों आप सर्च करते हैं में mobile phone में, कहीं से कहीं दोस्तों जाने के लिए flight या hotel options, तो यहाँ पे दोस्तों आपको मिलेंगे details के भी जो flight है, उसका क्या trend चल रहा तो यहाँ पे दोस्तों आपको शायद थोड़े से पैसे बचाने का option मिल जाएगा, बाकि आप जानते ही हो, अगर hotel search करना है, तो क्या करना है, ट्रिवागों नहीं करना है, वो पैसे आपके बचाता नहीं है दोस्तों, ट्रिवागों के लाब आप मैनुल सर्च करना है, आ तो फोन जो करेगा बहुती कमाल के काम, और इसका दोस्तों यहाँ पे जो interface दोस्तों होगा, मली रास्किंग का वो हो सकता है, iPad जैसा, तो यहाँ पे इस बार समझ लो कि Apple पूरी जान लगाने वाला है कि कैसे दोस्तों हम कमाल करके दिखा दे iPhone 8 के साथ में, because अगर अब भी नहीं किया, क्या होना तो कुछ भी नहीं है, लोग तो फिर भी खरीदी लेंगे, लेकिन फिर भी एटलिस दोस्तों अभी आपको कुछ नया, कुछ अलग, कुछ हटके करना ही पड़ेगा, अपने नई iPhone दे बाकि दोस्तों मैंने जो है, वो आज बुक कर दिया है, प्री ब नहीं प्री बुक कर दिया है, नोटेट को, तो यहाँ पर जो है, BSNL वो दोस्तों सेट अप करने वाला है, एक लाख Wi-Fi होट स्पोट पूरे देश भर में, और जो काम है, यह करने वाला है, कम्प्लीट BSNL मार्श 2019 तक, जहाँ पर दोस्तों अभी BSNL सोचता है कि पूरे देश भर में हम अच्छे से Wi-Fi को पहुचा देंगे, अच्छी बात है, बहुत बहुत अच्छी बात दोस्तों होना चाहिए, इंडिया में अगर हम बात करते हैं, कनेक्टिविटी की तो अगर सभी जिगे में Wi-Fi हो, दो सभी पब्लिक अरिया में तो काफी एक अच्छी ब से, और यहां बे दोस्तों BlackBerry जो है, वो अपने कीबोर्ड वाले फोन सो उसनों कर सकता है, साइड और यहां बे दोस्तों लाँच कर सकता है, complete testing वाला फोन, पहले हला कि कर चुका है, कोई नहीं बात नहीं है, लेकिन दोस्तों यहां बे जो फोन है, वो आ सकता है, water resistance वाले यहां पे हमारे YouTube की तरफ से, और दोस्तों जो लोगो है, YouTube का वो हो गया है, change काफी clean दोस्तों लगता है, कुछ लोगों को चाथ हजम नहीं हुआ है, लेकिन मुझे personally काफी अच्छा लगा है, दोस्तों यह font और यह लोगो है, complete का combination, बाकि दोस्तों आपको जो है, वो phone में, कितने घंटे देखते हूं, मुझे बताना जुरूर नीचे कॉमेंट्स में, दोस्तों अगला update है, वो निकल कहता है, यहां पे Xiaomi के Mi Mix 2 को लेके, और यहां पे दोस्तों फोन है, वो launch होने वाला है, 11 सेप्टेंबर को, मतलब Apple दोस्तों आएगा 12 सेप्टेंबर को, और यह इ दोस्तों क्या करता है, Xiaomi Mi Mix 2 के साथ में, सेप्टेंबर 11 को, और बाद में Apple यहां गरता है, 12 सेप्टेंबर को, आईफोन 8 के साथ में, दोस्तों अगला update है, वो यहां पे निकल के आता है, यहां लिनोवो की तरफ से, हद हो गई है, मतलब दोस्तों यहां लिनोवो ने अभी देखते हैं कि लिनोवो को क्या कमाल करता है, लेकिना मतलब आप खुद एक बार सोचके देखो, लिनोवो और मोटरोला, दोस्तों इनका चुछ कमांइंड लाइनप है, मतलब आप 10,000 दोस्तों करा आगे बड़ते हो 10,11,12,13,14,15,16, मतलब यार हर हजार रुपी कोईन को निया फोन निकल के आ जाता है तो ऐसे में मतलब इतने सारे options नहीं शायद दूस्तों customers confused नहीं कि भईया हम कौन सा फोन लें कोई एक बता दो मालिक दूस्तों अगला update है वो निकल के आता है यार OnePlus 5 की दरफ से दूस्तों यहाँ पे basically OnePlus की दरफ से दूस्तों यह offer है जहाँ पे अगर दूस्तों आप एक student है तो आप दूस्तों गर कुछ भी shopping करते हैं OnePlus 5 करें accessories करें कुछ भी अगर आप shop करते हैं OnePlus store से तो आपको मिलता है 10% का discount यहाँ पे दूस्तों आपको सिर्फ अपनी ID दिखा के प्रूव करना पड़ता है कि हाँ भी आप एक student है लेकिन दूस्तों यह offer है यह पूरी दुनिया भर में है जहाँ जहाँ पे OnePlus online बेचता है इंडिया में नहीं है क्यों नहीं है नहीं मालूम यार मतलब US में है और दूस्तों जितने भी countries है सब जगे पे लेकिन इंडिया में OnePlus नहीं offer नहीं दिया क्या दुश्मन ही है हमारे साथ में यार हमारे यहां पे students नहीं है क्या लेकिन जो भी है यह है दोस्तों OnePlus 5 के तरफ से update आप इसके बारे में क्या सुच्टों में बताना जरूर नीचे comments में जहां पे दोस्तों Google का target है कि यह पहुँचना चाहिए कम से कम 100 million devices तक जहां पे दोस्तों आपके existing phones हैं वहां पे दोस्तों AR को आप बहुत अच्छे से काम में ले पाएंगे तो इसका मतलब हम क्या सोचें कि क्या project tango मर गया यह दोस्तों क्या यह कितना अच्छा होगा हम देखते हैं लेकिन जो demo वीडियो है वो काफी कमाल का है और मैं इसको लेके कल एक dedicated वीडियो बनाने वाला हूँ ऐसा मेरा plan है दोस्तों बस यह दा कजारे अपडेट्स मुझे उम्मीदे के बोड़े पसंद आया होगा अगर आपने वीडियो को भी तक लाइक के शेयर नहीं किया तो लाइक भी दिजिए शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुली मत भूलिएगा क्योंकि मैं आपने रोजाना ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो लेके आता रहता हूँ फिलाल के लिए इतना ही दोस्तों जैहंद वन्दे मात्रम